विश्वास है तो मौन को भी समझ लिया जाता है, पर विश्वास के बिना हर एक शब्द गलत समझ लिया जाता है। सही कहते हैं बड़े, विश्वास ही संबंध की आत्मा होता है। देश विदेश में बैठे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं मोहित Kamal Shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 21 मार्च के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करते हैं पंचांग से। तारीख 21 मार्च 2024 है, दिन गुरुवार का है और विशेष उपाय मैं आपको बता रहा हूं होली मनाने का वैज्ञानिक कारण क्या है, अपनी राशि के अनुसार कौन सी लकड़ी होली में अर्पित करनी चाहिए है और होली पर विशेष उपाय आप क्या कर सकते हैं। बोनस एपिसोड है कि इतनी जानकारी एक साथ में एक ही एपिसोड में आपको दे रहा हूं। बात करते हैं पंचांग की, तो संवत 2080 का फाल्गुन शुक्ल पक्ष चल रहा है, द्वादशी तिथि रहेगी, आश्लेषा नक्षत्र रहेगा और कर्क राशि में चंद्रमा विराजमान है। अब बात हो राहु काल की, तो 1:30 बजे से लेकर 3 बजे का समय ये राहु काल का है दोपहर का, और शुभ चौकड़िया मुहूर्त अर्ली मॉर्निंग मिलेगा छह बज के चौवालीस मिनट से आठ बज के चौदह मिनट तक। यहाँ पे अगर यात्रा करना चाहते हैं और चाहते हैं कि यात्रा शुभ साबित हो, आपके लिए फलदायी हो, तो पूर्व और उत्तर दिशा में यात्रा करना शुभ साबित होगा। पर दक्षिण दिशा हो या फिर आग्नेय दिशा यानी कि साउथ ईस्ट, अगर इस दिशा में आप यात्रा करने वाले हैं तो दही खाकर के ही अपनी यात्रा आरंभ कीजिएगा। अब बात करते हैं सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की, तो संख्या केदार योग, समयोग, निर्भाग्य योग, दरिद्र योग, शंख योग, भारती योग, इन सभी राजयोगों का आपको साथ मिलने वाला है। अब जैसे कि आप जानते हैं कि 24 मार्च आने ही वाला है और होलिका दहन के शुभ मुहूर्त पर आप सभी के लिए कवच निर्माण किया जाएगा। यहां पर जो आपकी समस्या है, आपकी कामना पूर्ति के लिए अलग-अलग कवच का निर्माण किया जाता है। आपकी कुंडली अनुसार आपको बताया जाता है कि किस कवच को धारण करने से आपके लिए राहत प्रदान हो सकती है। और करना क्या होता है इसके लिए, बस इस नंबर पे संपर्क करना होता है और अपनी जानकारी देनी होती है और आपको बताया जाता है कि आपकी समस्या के लिए क्या कवच आप धारण कर सकते हैं। अब समय रहते कुछ कवच के बारे में जानकारी दे रहा हूं, अगर ध्यान से सुने तो आपको समझ में आ सकता है कि आपकी जो समस्या है उसके लिए उपाय क्या सिद्ध हो सकता है। सबसे पहले 10 अवतार विष्णु कवच की जानकारी दे रहा हूं। ज्योतिष में कहा जाता है कि बृहस्पति ग्रह यानी कि गुरु, ये गृहस्थ सुख हो, संतान सुख हो, सौभाग्य हो, समृद्धि हो, आध्यात्मिक उन्नति, इन सभी के कारक हैं। अगर गृहस्थ सुख, पारिवारिक सुख, सौभाग्य, समृद्धि और संतान से संबंधित कोई भी समस्या से परेशान रहते हैं तो 10 अवतार विष्णु कवच अवश्य ही धारण करना चाहिए। 10 अवतार कवच धारण करने से सौभाग्य हो, धन संपत्ति हो, इसमें वृद्धि होती है, दाम्पत्य और संतान सुख की प्राप्ति होती है, कुसंस्कारों का नाश होता है और आर्थिक लाभ के मार्ग प्रशस्त होते हैं।
फिर बात होती है पितृ शांति की, और पितरों की शक्ति सूक्ष्म शरीर होने के कारण बहुत विशाल बन जाती है। ये शक्ति और सिद्धि के निश्चित स्वरूप बन जाते हैं और उत्तम होने के कारण स्वास्थ्य हो, आयु, गर्भ, इन सभी कार्यों के नियंत्रक बन जाते हैं। और इसी पितृदोष से जातक आधि, व्याधि, उपाधि तीनों प्रकार की पीड़ाओं से कष्ट उठाता है और इसके प्रत्येक कार्य में अड़चन आती है। कोई भी कार्य सामान्य रूप से निर्विघ्न संपन्न नहीं हो पाता है। यदि आप भी पितृदोष से पीड़ित हैं या आपकी कुंडली में पितृदोष है तो पितृ शांति कवच धारण करके आप भी राहत प्राप्त कर सकते हैं। फिर बात होती है शेयर मार्केट की, कमोडिटी मार्केट की, सट्टा बाजार की, वहां से पैसा कमाने की जो चाह है उसको पूरा करने की। तो ऐसे समय में धंधा यक्षिणी कवच आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होता है। पैसा कहीं फंस गया हो या बकाया पैसा सामने वाला देना नहीं चाहता हो, ऐसी स्थिति में भी यही कवच लाभप्रद सिद्ध होता है। समृद्धिशाली होना, लखपति करोड़पति होना कोई गुनाह नहीं है, जीवन का सौंदर्य है। और आज के युग में सही दृष्टि से अगर देखा जाए तो जीवन की पूर्णता पैसों से ही है। और ये जरूरी है कि अर्थ की जो भी प्राप्ति हो सामाजिक नियमों के अनुकूल और कानून की दृष्टि से उचित हो। फिर बात आती है लक्ष्मी के आठ रूपों की, यानी कि अष्टलक्ष्मी कवच की। जब जीवन में लक्ष्मी की प्राप्ति होती है तो इंसान अष्टलक्ष्मी की प्राप्ति चाहता है, सिर्फ पैसा नहीं चाहता, पैसे के साथ में यश चाहता है, आयु चाहता है, वाहन चाहता है, स्थिर लक्ष्मी चाहता है, गृह लक्ष्मी और संतान लक्ष्मी और भवन लक्ष्मी की प्राप्ति सभी चाहता है। अगर आप भी प्रयास करते हैं लक्ष्मी प्राप्ति का, पर हमेशा कमी बनी रहती है, हमेशा यही सुनने को मिलता है, यही कहते नजर आते हैं कि अभी ऐसा अरेंजमेंट नहीं हो पा रहा, अभी ये खरीद नहीं सकते। तो अष्टलक्ष्मी कवच धारण करके आप अपने जीवन को संपूर्ण ऐश्वर्यमय बना सकते हैं। हमेशा याद रखिएगा कि बीता हुआ कल तो नहीं बदल सकते, लेकिन आने वाले कल को बेहतर बनाया, सुनहरा जरूर बनाया जा सकता है। विश्वास करने के लिए कण-कण में ईश्वर सिद्ध होते हैं, और जो नास्तिक हो, ना विश्वास करे, उसके लिए स्वयं अगर भगवान भी सामने आ जाए तो भी विश्वास नहीं कर सकता। आइए बात करते हैं आज के राशिफल की, और शुरुआत करेंगे मेष राशि से। तो आपके लिए फोर्थ हाउस में चंद्रमा साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं, 67% सपोर्ट के साथ में आज का दिन बीतने वाला है। पर यहाँ पे कल के मुकाबले काफी ज्यादा बेटर सिचुएशन रहेगी, क्योंकि चीजों को सही से हैंडल इस समय में आप कर पाएंगे। मानसिक तौर पर अभी भी उत्तेजित रहने वाले हैं और कहीं ना कहीं गुस्से के कारण चीज़ों में बदहाली देखने को मिल सकती है, पर अगर इस चीज़ पे कंट्रोल कर लिया तो काफ़ी हद तक चीज़ें सुधरने का काम अब शुरू कर सकती हैं। सेहत को लेके इस समय में काफ़ी परेशानी देखने को मिलेगी। ये कहें कि इस समय में डॉक्टर के चक्कर लगने वाले हैं।
यहाँ पे यंगस्टर्स अगर एग्जाम के लिए जा रहे हैं तो आपको कह दूं कि आपकी प्रिपरेशन अच्छी है और उस चीज़ को लेकर के दिमाग में रखते हुए अपना एग्जाम दीजिएगा। कॉन्फिडेंस लो मत होने दीजिएगा, क्योंकि मेंटली इस समय में अस्थिर ज़रूर हैं, पर जो आपकी प्रिपरेशन है वो आपको इस समय में पार ज़रूर लगाने वाली है। चीज़ों को 2 से 3 बार सोच समझने के बाद में फिर अपना एग्ज़ाम या फिर आंसर देने की प्रक्रिया शुरू कीजिएगा। गृहिणी है तो आपको ज़रूर कहूँगा इस समय में कि ससुराल पक्ष के अंदर काफ़ी बातों को लेके असमंजस रहेगा, या फिर ये कहें कि सिचुएशन जो है वो इस समय में थोड़ी गर्माती हुई नज़र आ सकती है। उन चीज़ों पे आपको कंट्रोल रखने की या फिर ये कहें कि खुद को शांत रख के सिचुएशन को हैंडल करने की ज़रूरत ज़्यादा रहेगी। ऐसे समय में ब्राउन कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए शुभ साबित होगा, तो शुभ अंक होगा नंबर 1। अब बात करते हैं वृषभ राशि की, तो थर्ड हाउस में चंद्रमा है, विपत तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 34 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन इस समय में 75% पॉजिटिव है। अच्छी शॉपिंग हो जाएगी, अच्छे लोगों से मेल मुलाकात रहेगी और कहीं ना कहीं जो आपका काम पॉजिटिवली चल रहा था वो स्पीड पकड़ने वाला है। ऐसे समय में इमोशनल होकर के डिसीजन लेने से बचिएगा। ये कह सकता हूं कि इमोशनली आपको बुद्धू बनाने की कोशिश की जा सकती है, काफ़ी लोग फ़ायदा उठाने की कोशिशें कर सकते हैं और ऐसे समय में चतुराई से काम लेना ज़रूरी रहेगा। चाहे व्यापारी वर्ग है या नौकरी पेशा लोग, आप दोनों के लिए ही समय काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल है आगे बढ़ने के लिए, अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस से चीज़ों को जीतने के लिए। कोई मीटिंग आप अटेंड करना चाहते हैं या फिर कोई प्रेजेंटेशन है आज के दिन, तो बाजी मारने का काम अवश्य ही आप करने वाले हैं। यहाँ पे यंगस्टर्स हैं, अट्रैक्शन में दोस्ती करते भी नजर आएंगे और कहीं ना कहीं पे बैक ऑफ द माइंड इस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रखेंगे कि मेरा फ़ायदा क्या है, what's in it for me. और इस चीज़ के कारण काफ़ी जो लोग आपके लिए सहायक नहीं है, जो आपका समय बर्बाद करने आए हैं, उन लोगों से दूरी बना लेंगे। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 7। अब बात करते हैं मिथुन राशि की, तो सेकंड हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं। सिचुएशन ओवरऑल देखी जाए तो इस समय में 30% सपोर्ट की रहेगी और यहाँ पे इस बात का ध्यान रखें कि खर्च पर नियंत्रण करने की जरूरत है। काफी ऐसी जगहों पर आप खर्च करते नजर आएंगे जहां पे जरूरत नहीं थी या ओवर स्पेंड कर बैठे। ऐसे समय में कोई भी खर्च है तो उसको डीले करने की कोशिश करना ज़्यादा बेहतर रहेगा। कल का दिन अगर आप चुनें अपने कोई भी खर्चों को करने के लिए तो ज़्यादा सही रहेगा कि सही से सोच समझ करके फिर आप आगे बढ़ेंगे। ऐसे समय में हड़बड़ाहट में डिसीजन भी मत लीजिएगा। और कोई यात्रा अगर आप करने वाले, खास तौर पे कमाई के लिए कोई यात्रा करें, तो यहाँ पे अब आज शाम से यात्रा शुरू हो सकती है, पर परिणाम जो है वो कल के बाद ही आपको मिलने शुरू करेंगे। ये कहें कि जो यात्रा जहां पे पहुंचना है वो आज के दिन शुरू हो सकती है। ऐसे समय में थकान को लेकर के काफ़ी शिकायतें देखने को मिलेगी और कहीं ना कहीं मिसमैनेजमेंट के कारण फंड्स ब्लॉक भी हो सकते हैं। इस बारे में ध्यान रखते हुए आगे बढ़ना होगा। काफ़ी ज़्यादा सिचुएशन को सोच समझ करके मेंटली अपने आप को प्रिपेयर करके आगे बढ़िएगा ताकि नुकसान ना हो। यहाँ पे एक और चीज़ कह दूं, जो नौकरी पेशा लोग हैं अपने कलीग्स के साथ में इस समय में बहुत सोच समझ करके आगे बढ़िएगा।
कहीं ना कहीं आपके काम का क्रेडिट चुराने की कोशिश हो सकती है। शुभ रंग इसमें रहेगा आपके लिए खाकी ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। अब बात करते हैं कर्क राशि की और आपके लिए चंद्रमा राशि भाव में ही स्थित है। प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन अगर देखते हैं तो 75% पॉजिटिव बन जाती है। पॉजिटिविटी आज आज के लिए है। कल का दिन जो है वहां पर अनजाने में ही सही पर स्वयं का नुकसान कर बैठ सकते हैं, तो इसके लिए पहले ही चेतावनी दे रहा हूं। अब आज का दिन जो सेल्फ कॉन्फिडेंस मिल रहा है इस कारण से बड़े-बड़े कमिटमेंट कर पा रहे हैं और कमिटमेंट के साथ में फ्लो जो है कैश का वो आपको खुश कर देगा। लेडी लक की बात हो, भाग्य के साथ की बात हो, वो इस समय में ज्यादा देखने को मिलेगा और काफी ऐसे काम जो फेस वैल्यू पे चलते हैं वो आपके आगे बढ़ने शुरू कर सकते हैं। कमाई के लिए दिन अच्छा है, लोगों के साथ में बातचीत करने के लिए दिन अच्छा है, पर इस बात का ध्यान रखें कि कहीं ना कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक्स के कारण आगे आने वाले दिनों में परेशानी झेलनी पड़ सकती है। ये कहें कि सही से मैनेज नहीं कर पाए, टाइमलाइन सही से मैच नहीं कर पाए, तो इस कारण से अगर प्रोडक्शन का आपका खास तौर पे काम है, फैक्ट्री का काम है, तो यहाँ पे आपको परेशानी देखने को मिल सकती है। परिवार के साथ में समय बेहतर रहेगा, वहां पे कोई परेशानी नहीं है। ऑफिस के अंदर भी कोई परेशानी देखने को नहीं मिलेगी। ऐसे समय में यात्रा अगर कोई आप शुरू करने वाले हैं तो खास तौर पे उससे आपको फायदा जरूर कमाने का मौका मिलने वाला है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। अब बात करते हैं सिंह राशि की और आपके लिए ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, शेम तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स हैं। ये सिचुएशन अब पॉजिटिविटी की तरफ आगे बढ़ रही है क्योंकि कल का सवेरा सिंह राशि के चंद्रमा के साथ होगा और आपको कॉन्फिडेंस देने वाला है, तो उसके लिए सिचुएशन तो डेवलप होगी और यहाँ पे 70% सपोर्ट के साथ में आगे बढ़ रहे हैं। बस ये रहेगा कि मन के अंदर काफी ज्यादा विचलित चीजें आ रही है, या ये कहें कि काफी ज्यादा ऐसी बातें हैं जो मन को विचलित कर रही हैं, नर्वसनेस पैदा कर रही हैं। कोई ऐसा स्टेप लेना चाहते हैं उससे पहले घबराहट ज्यादा हो रही है। यहां पे यात्रा करने से बचिएगा। खासतौर पे छोटी सी आपको राय दूंगा कि आज का दिन जो है यात्रा मत कीजिएगा। बाकी परिवार के साथ में रिश्ते हैं वो नॉर्मल इस समय में अब आपके चलने शुरू करेंगे। ये कहें कि कहीं ना कहीं से ऐसा कुछ आप काम कर बैठेंगे जिससे कि रिश्ते नॉर्मल हो जाएं। गुस्से पे काबू रखते हुए बढ़िएगा और इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा कि खर्च अगर कुछ भी कर रहे हैं तो उसके पीछे का पर्पस क्या है, क्या पर्पस फुलफिल करेगा, वो सोच करके कीजिएगा। सिर्फ स्पर ऑफ द मोमेंट में आके खर्च करने से नुकसान वाली बात हो सकती है कि पैसे थे खर्च कर बैठे, अब उसके बाद में जब जरूरत है तब क्वेश्चन मार्क खड़ा हो गया कि फंड्स कहां से लाएंगे। इस बात का ध्यान रखिएगा। ऐसे समय में स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं के लिए कोई ना कोई सही राय देने वाले इंसान की खोज शुरू कर दीजिए, चाहे वो डाइटिशियन है, कोई योगा प्रैक्टिशनर है या फिर जिम ट्रेनर है। इनका सिलेक्शन जो है, या ये कहें इस राह पे अगर आप चल गए तो आपके लिए प्रॉफिटेबल सिचुएशन बन जाएगी। किसी ना किसी सही सलाहकार से इस समय में आपका मिलन हो पाए। शुभ रंग रहेगा आपके लिए व्हाइट कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं कन्या राशि की और आपके लिए चंद्रमा इस समय में इलेवेंथ हाउस में है, जन्म तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन देखें तो 70% यहाँ पे पॉजिटिव है।
खासतौर पे फैमिली डिस्प्यूट अगर कोई है, यानी कि कोर्ट के सीढ़ियां चढ़ चुके हैं, तो इस समय में कोशिश कीजिएगा कि चीज़ों को सुधार लिया जाए, क्योंकि दिन आपके पक्ष में है, फैसला भी आपके पक्ष में लिया जा सकता है, पर चीज़ों को बिगड़ने से पहले अगर रोक लिया जाए तो बेहतर है, क्योंकि कल के दिन अगर चीज़ों को डीले कर दिया गया तो मान करके चलिए कि हार निश्चित है। ऐसे समय में काफ़ी ज़्यादा इमोशनली ब्लैकमेल करने वाली चीज़ें देखने को मिल सकती है, चाहे वो परिवार हो, दोस्त हो, इमोशनली ब्लैकमेल करके फ़ायदा उठाने की कोशिश कर सकते हैं, पर आप चतुराई से काम लेंगे तो प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे अच्छी इनकम देखने को मिलेगी, अच्छे लोगों का साथ समर्थन मिलेगा, खास तौर पे जो आपके गोल्स को सपोर्ट करे, आपके उद्देश्य को पूरा करे, ऐसे लोगों का साथ और समर्थन आपको अवश्य मिलने वाला है। इस बात का ध्यान रखें कि कहीं ना कहीं कोई रूमर उड़ाई जाने वाली है बहुत ही जल्द, जिससे नुकसान हो, तो ऐसी रूमर्स को जितनी जल्दी हो सकता है उतनी जल्दी रोकने की कोशिश आपको करनी होगी। यंगस्टर्स जो हैं आज के दिन एग्जाम देने जा रहे हैं, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक सिचुएशन है कि जो आपकी मेहनत है वो इस समय में काफ़ी रंग दिखाने वाली है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आपको मिल सकता है। यहाँ पे भाग्यवशात नहीं बल्कि मेहनत वसात आपका काम होने वाला है। लक का फैक्टर भी है, पर मेहनत जो है वो ट्रम्प करेगी आपके लक को इस समय में, क्योंकि मेहनत ही आप ज़्यादा हैं। यहाँ पे इस बात का ध्यान रखें, खासतौर पे कन्याओं के लिए कह रहा हूँ ये बात, अगर आप कन्या राशि की हैं, फीमेल हैं और दोस्ती के अंदर आगे बढ़ रहे हैं तो कुछ बाउंड्रीज सेट करके आगे बढ़िएगा, इस बात का ध्यान रखें। यहाँ पे ग्रीन कलर, हरा रंग, इसका इस्तेमाल करें तो आपके लिए शुभ साबित होगा। शुभ अंक है नंबर सिक्स। अब बात करते हैं तुला राशि की, और आपके लिए चंद्रमा टेंथ हाउस में है, विपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 75% पॉजिटिव है फिर भी, जिसके कारण चाहे व्यापार की बात कहें, नौकरी की बात कहें, फैक्ट्री की बात कहें, या ये कहें लेबर इंटेंसिव काम अगर आपका है तो यहाँ पे आपको फायदा जरूर मिलने वाला है। अच्छे कॉन्ट्रैक्ट्स इस समय में मिल पाएंगे, काफ़ी अच्छी डील आपकी क्लोज हो पाएगी। ऐसे समय में प्रमोशन के चांसेस भी बन रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको आपके देश से कहीं दूर काम करने की अपॉर्चुनिटी मिले तो इस समय में वो द्वार भी आपके लिए खुल सकते हैं। विदेश यात्रा के योग जो है वो इस समय में बन सकते हैं। यहाँ पे अपने काम से सेटिस्फैक्शन, अच्छी कमाई, अच्छे लोगों का साथ समर्थन, ये सभी आपको खुश करने का काम करने वाले हैं और लगातार इस चीज़ को ड्राइव अप करते रहेंगे तो मान करके चलिए कि पैसों की आवक जो है वो और बढ़ सकती है। इमोशनली टर्बुलेंट हटाना, ये ज़रूर कहूँगा कि कुछ चीज़ों के अंदर इमोशनली इन्वॉल्व ज़्यादा हो जाएंगे और वहाँ पे परेशानी नहीं है। बस इस बात का ध्यान रखें कि इमोशनल ज़्यादा होकर के अपने सीक्रेट्स आउट मत कीजिएगा। यहाँ पे चाहे परिवार का सपोर्ट कहें, अपने लाइफ पार्टनर का सपोर्ट कहें, ज़्यादा देखने को मिलेगा, जो आपको मोटिवेशन भी देगा, कॉन्फिडेंस भी हाई करेगा और काफ़ी रिस्क लेने के अंदर भी आपको आगे बढ़ाने वाला है और रिस्की डिसीजन लेने से यहाँ पे परेशानी नहीं आएगी। अब येलो कलर का अगर इस्तेमाल करते हैं इस समय में तो आपके लिए शुभ है और शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन।
अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की, और आपके लिए नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, साधक तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 70% सपोर्टिव है और ये कहूंगा कि आज के दिन को जैसे तैसे घिस करके आगे बिता लीजिए, क्योंकि अब वापस कैश फ्लो आने वाला है। यहाँ पे हेल्थ को लेकर के कुछ शिकायतें करते नजर आने वाले हैं, खासतौर पे अगर एज आपकी ज़्यादा है तो यहाँ पे हेल्थ को लेकर के परिवार के साथ में कुछ बातों में गर्मा गर्मी हो सकती है। इस बात पर आपको थोड़ा ध्यान रखना है। डोमिनेशन ज़्यादा नहीं करना, डोमिनेट करने की कोशिश है, अपना गुस्सा दिखा करके काम निकालने की कोशिश है, इससे बचिएगा, क्योंकि सबसे पहले आज का दिन गुजारना है, यह ज़रूरी है। चाहे आप नौकरी पेशा इंसान हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि आपका गुस्सा चाहे आपके कलीग्स के साथ में, आपके जूनियर्स के साथ में, सबॉर्डिनेट्स के साथ में जो गुस्सा है वो कहीं ना कहीं सीनियर्स की आंखों में आ सकता है और आपके खिलाफ एक्शन लेने के लिए उनके हाथ बंधे हो सकते हैं। अब ऐसे समय में संतान के साथ में भी पढ़ाई को लेके, खर्चों को लेके मतभेद उत्पन्न होंगे और इन चीज़ों को कंट्रोल करते हुए आगे बढ़ना है। यहाँ पे ये कहूँगा बड़े कमिटमेंट करने से बचिएगा, खास तौर पे अगर फाइनेंशियली किसी को उधार देने की बात हो रही है, बहुत अच्छा रिश्तेदार है, बहुत अच्छा दोस्त है, रुपए मांग रहा है और आपको लगता भी है कि देने हैं, पर देने के लिए एक दिन का इंतजार कर लीजिएगा, कल के दिन दीजिए, ज़्यादा बेहतर रहेगा और जो मांग रहा है उससे कम दीजिए, इस बात का ज़रूर ध्यान दीजिएगा। ऐसे समय में ग्रे कलर का इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपके लिए शुभ साबित होगा। यंगस्टर्स खासतौर पे जो एग्जाम देने आज के दिन जा रहे हैं, सिल्वर कलर का पेन हो अवश्य अपने पास में रखिएगा। शुभ अंक होगा नंबर वन। अब बात करते हैं धनु राशि की, तो एट्थ हाउस में चंद्रमा है, पर यहां पे मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 42 डॉट्स हैं। एट्थ हाउस का चंद्रमा होने के बावजूद मैं कहूंगा कि 80% इस समय में आपके लिए सपोर्टिव सिचुएशन है। हेल्थ को लेकर के गुस्सा होंगे या तो फिर ये कहें हेल्थ इस समय में आउट ऑफ कंट्रोल ज़्यादा है, दवाई नहीं ले रहे हैं, बातें नहीं मानते हैं लोगों की, घर वालों की, इन चीज़ों को लेके कहीं ना कहीं गर्मा गर्मी हो सकती है। या तो फिर ये कहें कि मेरी ज़िंदगी मुझे अपने तरीके से बिताने दो, ये चीज़ें आप करते नजर आएंगे। पर यहाँ पे अगर कंट्रोल पा लेते हैं तो मैं ये कहूँगा एट्थ हाउस का चंद्रमा होने के बावजूद भी बाल भी बाका नहीं हो सकता आपका, क्योंकि फाइनेंशियली इस समय में परेशानी नहीं है, मित्रता के अंदर कोई परेशानी नहीं है, या तो ये कहें कि कोई पावरफुल फिगर आपके साथ में कोई काम कर रहे हैं या उनका ऑर्डर आप कंप्लीट कर रहे हैं, वहां पे भी परेशानी नहीं है। सीनियर्स का सपोर्ट मिल जाएगा। यहाँ पे खास तौर पे ये भी कह सकते हैं कि सरकारी विभाग से अगर कोई काम निकलवाना है तो वहाँ पे भी आपको सही समर्थन मिल जाएगा, सही लोगों का साथ मिल जाएगा, ट्रैक मिल जाएगा जिस पे चल के आपका काम पूरा हो पाए। एट्थ हाउस का चंद्रमा होने के बावजूद बेनिफिटिंग समय बन सकता है। बस इस बात का ध्यान रखें कि अपने गुस्से पर थोड़ा कंट्रोल रख लें।
इतना सा करना है। चाहे जीवन साथी के साथ में भी अगर छोटी सी बात को लेकर बहसबाजी है तो यही कहूंगा कि गले लगा करके चीजों को भूल जाना बेहतर रहेगा। तुम सही हो, तुम सही हो, माला जप लो, वो काफी है। ऐसे समय में लाइट पिंक कलर का इस्तेमाल कर लेना आपके लिए बहुत शुभ साबित होने वाला है और शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। अब बात करते हैं मकर राशि के और सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में थर्टी थ्री डॉट्स है, हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव सिचुएशन है और इस कारण से खाना पीना हो, यात्रा हो, अपने रिलेशनशिप की बात हो, हर चीज आपके लिए बेहतर बनी रहेगी। यहाँ पे ये कहेंगे कि रोमांस और रोमांच जो है वो उत्पन्न हो रहा है। अच्छी गेट अवे या फिर अच्छे डिनर की प्लानिंग इस समय में हो जाएगी। कहीं ना कहीं पे सरप्राइज डिनर के लिए भी उनको लेकर के जाना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सुखद सिद्ध होगा। और कहा जाता है कि अगर घर में जो इंसान खुश हो तो बाहर अपने आप ही सफल हो जाता है। जब मन खुश हो तो हर चीज़ मन मुताबिक हो सकती है। और यही आप देखेंगे कि सुबह निकलते समय अपने लाइफ पार्टनर को दो मीठे बोल बोल के निकल गए तो आज पूरे दिन ही लोगों से हामी सुनने को मिलेगी हर काम के लिए। ऐसे समय में ये ज़रूर देखिएगा कि अगर नए सोर्सेज ऑफ इनकम जनरेट करना चाहते हैं, नए किसी बिजनेस में एंटर कर रहे हैं, या फिर ये कहें कि ऑनलाइन बिजनेस से फर्स्ट पेमेंट आपको आने वाला है, तो ये काफ़ी ज़्यादा आपको खुश कर सकता है। यहाँ पे सही लोगों का समर्थन मिलना और ख़ास तौर पे गाइडेंस मिलना, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा सही सिद्ध होगा, या ये कहा जाए कि आपके लिए ये बेनिफिटिंग रूट बना सकता है। कैसे पैसे कमाने हैं आगे चल के, किस तरीके से, किस ट्रैक से आएंगे पैसे, उसके ऊपर इस समय में काफी लोगों से सलाह मशवरा होता नजर आने वाला है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं कुंभ राशि की और आपके लिए चंद्रमा सिक्स हाउस में है, अधिमित्र तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में ट्वेंटी फोर डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव है और इस कारण जो भी काम करने वाले हैं उसमें मग्न ज़्यादा होंगे। मग्न होने के साथ में कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और उससे सफलता प्राप्त होगी। अपने काम से सेटिस्फैक्शन इस समय में मिलना शुरू करेगा। कई लोग कई फील्ड में सालों बिताने के बाद में सवाल पूछते हैं, क्या ये मेरे लिए सही है? तो इस समय में आपको उस सवाल का जवाब मिल सकता है। यहाँ पे नेम ऑफ फेम की प्राप्ति होना, एप्रिसिएशन मिलना, लोगों का यहाँ पे रिकॉग्नाइज आपको करना, ये सभी चीज़ें ये सोने पे सुहागा सिद्ध हो सकती हैं। यात्रा कोई शुरू करना चाहते हैं तो यात्रा खासतौर पे बहुत ज़्यादा सुखद और लाभकारी सिद्ध होने वाली है। ऐसे समय में खास तौर पे पारिवारिक जीवन की अगर बात करें, कोई वहाँ पे मसला हो गया था या फिर कोई परेशानी हो गई थी छोटी मोटी बात को लेके, तुनक मिजाजी आपने दिखा दी थी, तो उस चीज़ को अब संभाल लीजिए क्योंकि समय पॉजिटिव है और इस समय में उनका सपोर्ट कहें या ये कहें उनका प्यार जो है, उनका मोटिवेशन जो है, वो आपके लिए एक चमत्कार सिद्ध हो सकता है। यंगस्टर्स खासतौर पे इस समय में जो रिलेशनशिप में है या तो फिर रिलेशनशिप में आना चाहते हैं, खासतौर पे जो आना चाहते हैं, आज का दिन आपके लिए शुभ है कि अपने प्रेम का अगर इजहार करें तो वो स्वीकार जरूर होगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए हरा रंग, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स।
अब बात करते हैं अंतिम राशि यानी कि मीन राशि की, और आपके लिए चंद्रमा फिफ्थ हाउस में है। मित्र तारा का साथ अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं, 67% सपोर्ट मिल रहा है। और ऐसे समय में इस बात का ध्यान रखें कि लक से ज्यादा मेहनत पर फोकस करना बेहतर रहेगा। चीज़ें जैसी चाहते हैं शायद वैसी ना चल रही हो और कहीं ना कहीं पे फ्रस्ट्रेशन डेवलप हो रहा है, पर इस चीज़ में थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखिएगा क्योंकि चीज़ें सुधर रही हैं। फ्रिक्शन अब मिलना शुरू कर रहा है और इस कारण ये कहूँगा कोई भी यात्रा करना चाहते हैं तो कल के लिए उसको प्लान कर लीजिए। कल अगर यात्रा करना शुरू करें तो आपको ज़रूर उसमें फ़ायदा मिल सकता है। ऐसे समय में बच्चों को लेकर के कुछ विचार करते नजर आएंगे, या ये कहें कि उनके कैरियर को लेके अगर वो घर पे हैं तो उन चीज़ों को लेके कुछ आपकी प्लानिंग पीछे चल रही है कि कहाँ से फेवर ले सकते हैं, कहाँ पे जॉब पे लगवा सकते हैं, कहाँ पे किस तरीके से गाइड कर सकते हैं, तो उस तरफ जो आपकी मेहनत है वो अब आपको सही परिणाम देना शुरू करने वाली है। पर यहाँ पे अगर चेतावनी वाली बात कहूँ तो सिर्फ और सिर्फ एक इंसान को दूंगा जो गर्भवती महिलाएं हैं। आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा अपने खान पान पर, थोड़ी सी भी डिस्कम्फर्ट अगर महसूस होती है तो इसको जाने मत दीजिए। ये मत सोचिए कि अभी कहूंगी तो शायद सही नहीं होगा, अभी अगर बाद में थोड़ी देर कर देती हूं तो फिर बताऊं, तो चीज़ें सिर्फ और सिर्फ नेगेटिविटी की तरफ आगे बढ़ रही हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। समय रहते अपने घर परिवार के अंदर इस बात को ज़रूर बता दीजिए कि अगर डिस्कम्फर्ट महसूस हो रहा है तो जल्द से जल्द डॉक्टर का परामर्श ले लिया जाए, या फिर अगर मेडिकेशन कोर्स जो है वो चेंज करने की बात है तो जल्द से जल्द वो काम कर लिया जाए। ऐसे समय में पिंक कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए शुभ साबित होगा और शुभ अंक होगा नंबर 8। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब कर रहे हैं विशेष उपाय की बात, यानी कि होली मनाने का वैज्ञानिक कारण क्या है। हमारे अन्य पर्वों के भांति होली भी सर्वथा विज्ञान पर आश्रित पर्व है और इसकी सभी क्रियाएं रहस्यपूर्ण है और अप्रत्यक्ष रूपेण मानव स्वास्थ्य और शक्ति पर बड़ा प्रभाव डालती हैं। देश भर में एक साथ एक रात में संपन्न होने वाला होलिका दहन इस जाड़े और गर्मी की ऋतु संधि में फूट पड़ने वाली खसरा, मलेरिया, अनेक अन्य संक्रामक रोग और कीटाणुओं के विरुद्ध सामूहिक अभियान माना जाता है। जगह जगह पर प्रज्वलित महाअग्नि की प्रदीप्त ज्वालाएं ये आवश्यकता से अधिक गर्मी द्वारा समस्त वायुमंडल को उष्ण बना करके जहां सूर्य की समुचित उष्णता के अभाव से उत्पन्न इन रोगों के कीटाणुओं का संहार कर देती है, वहीं प्रदक्षिणा के बहाने अग्नि की परिक्रमा के समय 140 डिग्री फ़ारेनहाइट ये जो ताप है अपने शरीर में समाविष्ट करने वाले जनता के शरीर में ये समस्त रोग उत्पादक जीवाणुओं को भी समाप्त कर देती है। ये सामर्थ्य है उसके लिए। अब होली पर कुछ विशेष उपाय बताए जाते हैं, अगर कर ले इंसान तो लाभ प्राप्त कर सकता है। सबसे पहले मैं ये आज जो आपको उपाय बताना चाहूंगा ये कैरियर के लिए बताना चाहूंगा।
जॉब करते हैं और सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो होलिका दहन स्थल पर नारियल, पान और सुपारी अवश्य भेंट कीजिएगा। अगर ग्रह कलेश से निजात पाना चाहते हैं, घर में सुख शांति चाहते हैं, तो होलिका की अग्नि में जौ का आटा चढ़ाइएगा। होलिका दहन के बाद में अगले दिन होलिका की जो राख है वो लेकर के उसे लाल रुमाल में बांध लीजिए। जहां पे पैसे रखते हैं वहां पे इस लाल रुमाल की जो पोटली बनाई है आपने, इसे रख दीजिए। धन वृद्धि होने लगती है, बेकार के खर्च जो है वो रुक जाते हैं और पैसा टिकता है। फिर बात होती है मेरी उन बहनों की जो विवाह के लिए कोशिशें कर रही है, परिवार कोशिश कर रहा है। आपको एक छोटा सा उपाय करना है। होली वाले दिन सुबह एक पान के पत्ते पर साबुत सुपारी और हल्दी की गांठ लेकर के शिवलिंग पर आपको चढ़ानी है और बिना पलटे घर आ जाना है। होली के अगले दिन यही प्रयोग वापस से करना है। सिर्फ दो दिन का यह प्रयोग है और आप देखेंगे कि विवाह का जो दरवाजा अभी तक बंद था वो कैसे खुल जाता है। इसके पश्चात होली की रात को ओम नमो धनदाय स्वाहा ये मंत्र के जाप करने से धन में वृद्धि होने लगती है। 21 गोमती चक्र लेकर के होलिका दहन की रात शिवलिंग पर अगर आप चढ़ाएं तो व्यापार में लाभ और उन्नति के मार्ग प्रशस्त होते हैं। अगर परेशानी है कि बुरे टोटके आपके ऊपर असर ज्यादा करते हैं या फिर किसी ने कुछ कर दिया है, इस बात का आभास आपको हो चुका है, तो राहत प्राप्त करने के लिए क्या करें? होलिका की रात को, यानी कि होलिका दहन की रात को ग्यारह कौड़ियां अपने सिर के ऊपर से ग्यारह बार क्लॉकवाइज घुमा करके होली में ओम फट स्वाहा ये कह करके आप फेंक दीजिए। फिर देखेंगे कि कैसे जो बुरी नजर है, टोटका है, आपके ऊपर से उतर जाता है। आठवां उपाय, उधार की रकम वापस पाने के लिए, यानी कि किसी को पैसे दिए हैं, मिल नहीं पा रहे हैं, हाथ जोड़ लिए, गुस्सा दिखा दिया, सब कुछ कर लिया, पर आ ही नहीं रहा है पैसा, तो होलिका दहन स्थल पर अनार की लकड़ी से उसका नाम लिख करके होलिका से अपने धन वापसी का निवेदन करिए। उसके नाम पर हरा गुलाल छिड़क दीजिए। आपको अवश्य ही जो अटका हुआ पैसा है, जो देने को तैयार नहीं है, वापस मिल सकता है। और लास्ट उपाय, होली की रात को बारह बजे किसी भी पीपल वृक्ष के नीचे घी का दीपक प्रज्वलित कर दीजिए और साथ परिक्रमाएं कर लीजिए। जीवन की समस्त बाधाओं से मुक्ति मिल सकती है। ये उपाय सिर्फ और सिर्फ इस उद्देश्य से दे रहा हूं कि आप स्वयं का भला कर सकें, खुद के लिए कुछ बेहतर बनाना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं, अपने परिवार को सुरक्षित रखना चाहते हैं, तो उसके लिए सही उपाय, सही मार्गदर्शन आपको देने का कर्तव्य यहां पर निभा रहा हूं। आशा यही करता हूं कि आप सिर्फ स्वयं ही नहीं बल्कि अपने परिवार, अपने दोस्त, अपने रिश्तेदारों तक भी इस बात को पहुंचाएंगे और सब साथ में मिलकर के आगे बढ़ेंगे। हमेशा की तरह प्रार्थना आप सभी के लिए यही करता हूं और यही करता आऊंगा।
कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा ऐसे ही हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।